आज की वीडियो में बात करूंगा ration card का status check कैसे करें। अगर आप bihar से हैं और ration card के लिए आवेदन कर चुके हैं तो आसानी से घर बैठे ration card का status check कर सकते हैं। सबसे पहले किसी भी ब्राउज़र में गूगल ओपन कर लेना है। यदि आप मोबाइल पर कर रहे हैं तो डेस्कटॉप वर्जन में ब्राउज़र को कन्वर्ट कर लीजिए। इसके बाद टाइप कीजिए E P D S Bihar. E P D S Bihar search करने के बाद यहाँ पर देखिए ration card लिखा हुआ है, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। इस लिंक को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, जहाँ से क्लिक करके विजिट कर सकते हैं। आगे बढ़ने के लिए होम के नीचे देखिए लॉगिन, उसके नीचे है आरसी प्रिंट, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए होम एप्लीकेशन status दिखाई दे रहा है, इस बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक छोटा सा फॉर्म ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको जिला सिलेक्ट करना है, जिस जिला में आप रहते हैं उस जिला को सिलेक्ट कीजिए। दूसरे ऑप्शन में अनुमंडल सेलेक्ट करना है, यहाँ से आप अनुमंडल अपने अनुसार सिलेक्ट कर सकते हैं। लास्ट में एक बॉक्स बच जाता है जो कि RTPS संख्या डालने के लिए कहा जा रहा है। RTPS संख्या उसे कहते हैं जब आप RTPS website से ऑनलाइन ration card करवाते हैं तो वहाँ पर एक संख्या दिया जाता है RTPS का एप्लीकेशन नंबर। उस एप्लीकेशन नंबर को इस बॉक्स में डालकर शो बटन पर क्लिक करेंगे तो आप आसानी से status check कर सकते हैं। दूसरा तरीका है jan vitran के माध्यम से ऑनलाइन करना। उस माध्यम से जानने के लिए आपको एक लिंक पर क्लिक करना होगा। उस लिंक को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, जहाँ से क्लिक करके विजिट कर सकते हैं। आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है online ration card application form status check कैसे करें। यहाँ से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद मेथड टू को प्रयोग करना है। यहाँ पर देखिए चेक ऑनलाइन status दिया हुआ है, इस लिंक पर क्लिक करना है। सीधे आप चले जाएंगे jan vitran के वेबसाइट पर। यहाँ पर देखिए मिल जाता है लॉगिन आईडी, पासवर्ड डालने का ऑप्शन। यहाँ से कैप्चा डाल के लॉगिन कर सकते हैं। यदि आपके पास पासवर्ड नहीं है तो आप फॉरगेट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर डालना है। पंजीकृत मोबाइल नंबर डालने के बाद कैप्चा दर्ज करेंगे, सबमिट करेंगे तो आपके मोबाइल पर पासवर्ड और आईडी प्राप्त हो जाएगा। लॉगिन आईडी और पासवर्ड प्राप्त करने के बाद लॉगिन आईडी पासवर्ड दर्ज कीजिए, कैप्चा दर्ज कीजिए और लॉगिन बटन पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर देखिए जेबीए वेबसाइट पर आसानी से लॉगिन हो गया हूँ। यहाँ पर welcome to JBA ration card लिखा हुआ है। आगे बढ़ने के लिए अप्लाई बटन पर कर्सर ले जाना है माउस का और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ट्रैक एप्लीकेशन status, इस बटन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है pending for field verification. अगर इस तरह का ऑप्शन आ रहा है status में तो समझ जाइए कि आपका जो आवेदन है ब्लॉक लेवल पर जा चुका है। वेरिफिकेशन किया जाएगा। वेरिफिकेशन करने के बाद एसडीओ लेवल पर एसडीओ ऑफिस भेजा जाएगा। इसके बाद आपका आगे की कार्रवाई होगी। इस तरह से आसानी से bihar में ration card का status जान सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और website Hindi चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।